गुड मॉर्निंग बच्चों, पिछली क्लास में हमने चर्चा शुरू की थी मेट्रो के बारे में बातचीत करके। हमने यह जाना कि ऐसे कौन से और शहर हैं जहां दिल्ली के अलावा मेट्रो चलती है, जिसमें हमने ये समझा कि ऐसे शहर हैं मुंबई, कोलकाता और बेंगलोर। उसके बाद हमने बातचीत की थी उन वाहनों की जिनका हम प्रयोग करते हैं जब हमें कहीं जाना होता है। मैंने आपको अलग अलग हिंट्स दिए थे और पूछा था कि जब आपने यहाँ जाना होता है तो आप कौन सा वाहन यूज़ करते हैं। उसके बाद हमने बातचीत की थी उन वाहनों की जो सामान ले जाने के काम आते हैं या फिर जिन्हें हम इमरजेंसी में यूज़ करते हैं, जैसे पुलिस वैन या फिर एंबुलेंस या फायर ब्रिगेड। वैसे ही हमने क्विज़ में भी उन्हीं का जवाब देने की कोशिश की थी। तो चलिए शुरू करते हैं फिर हम अपनी आज की चर्चा। अब है समय कुछ सवालों का जवाब देने की। यदि आपको कोई बात किसी को बतानी है तो आप किस तरह से बताते हैं? यदि वह इंसान आपके सामने है तो तब आप कैसे बताते हैं? और यदि वह इंसान आपसे बहुत दूर है तो आप उस तक अपनी बात कैसे पहुंचाते हैं? क्या आप अपनी बात बिना कुछ कहे किसी इंसान तक पहुंचा सकते हैं? इन सभी सवालों के जवाब मुझे ज़रूर बताइएगा। तो चलिए बच्चों, आज की हमारी कहानी सुनते हैं, जिसका नाम है कोयल का गला हुआ खराब, जिसको लिखा है माला कुमार ने और जिसकी इलस्ट्रेशंस बनाई हैं 211 स्टूडियो ने और जिसके ट्रांसलेटर हैं सदफ जफ़र और इसके पब्लिशर हैं प्रथम बुक्स। जून के महीने का सुहाना सा दिन है। मिस मीरा अपने कामों में व्यस्त है, इसलिए उन्होंने बच्चों को उनका मनपसंद काम सौंपा है और वो है अपने आप खेलना। स्टेला और परवेज़ को बोर्ड पर चित्र बनाने में बड़ा मज़ा आ रहा है। कू कू, कोयल? चमकती आंखों से परवेज़ ने पूछा। हाँ, मगर लगता है उसका गला खराब है। मैंने ना पहले कभी भी खराब गले वाली कोयल नहीं देखी। चलो चलकर ढूंढते हैं उसे, स्टेला ने सुझाया। स्टेला और परवेज़ पेड़ों की ओर भागते हुए पहुंचे। ये तो बड़ी गहरी खाई है, मुझसे नहीं पार होने वाली, स्टेला बोली। पर परवेज़ तो पहले ही उस पार कूद चुका था, फिर वापस फांद कर स्टेला के पास आ जाता है। परवेज़ ने उसका हाथ पकड़ा और दोनों ने एक साथ छलांग लगाकर पार कर लिया। कू कू, स्टेला आवाज़ देती है। क क कू ऊ।
परवेज फुसफुसाता है। वे चारों ओर देखते हैं, मगर खिचखिच वाली चिड़िया नहीं मिलती। जल्दी ही सारे सहपाठी भी जुट जाते हैं गले में खिचखिच वाली कोयल को ढूँढने में। कू कू, अब तो सबको देखनी है गले में खिचखिच वाली चिड़िया। वो रही, भानु बोला। नहीं नहीं, यहाँ है, जेबा ने धीरे से कहा। मुझे तो एक कोयल उस डाल पर बैठी दिख रही है, उमा ने इशारा किया। परवेज, जल्दी ऊपर देखो, उस पेड़ पर, करण ने कहा। अरे नहीं, अब हम यह कैसे पता लगाएँगे कि खराब गले वाली कोयल कौन सी है? जेबा ने मुँह लटका कर पूछा। टन टन टन, खाने की घंटी बज गई। भानु ज़ोर से चिल्लाया। परवेज के पेट में भूख नाम का भूत शोर मचाने लगा था। यह आवाज़ कैसी है? स्टेला ने हंसकर पूछा। वे दौड़कर अंदर गए और अपने खाने के डब्बे खोल लिए। स्टेला खुशी से चिल्लाई, वाह, इडली! हम्म पाठा बड़ा सा कौर मुँह से भरकर परवेज ने बोला। खाने, टन टन टन, खाने का समय खत्म हो गया। परवेज अपना बैग उठाकर अमीना दादी की ओर भागा। वो रोज़ की तरह आज भी स्कूल के फाटक के पास खड़ी उसका इंतज़ार कर रही थी। परवेज़, तुमने आज सुनने की मशीन नहीं लगाई है। तुम जानते हो ठीक से सुनने के लिए तुम्हें उसकी ज़रूरत पड़ती है ना? उन्होंने छोटी सी मशीन परवेज़ की कमीज़ की जेब से निकालकर उसके कान में लगा दी। ये मुझे पसंद नहीं है, वो बुदबुदाया। और मुझे यह मोटा सा चश्मा नहीं पसंद, मगर मैं तो पहनती हूँ ना इन्हें, कि नहीं? दादी ने पूछा। तभी उसके कानों में कहीं से हल्की सी कोयल की आवाज़ सुनाई दी। कू कू, परवेज ने हँसते हुए दोहराया। कू कू, परवेज दादी की को उस गला खराब वाली कोयल के बारे में बताता है। दोनों चलकर सुकर्ण स्कूल पहुँचते हैं, जहाँ बधिर बच्चे पढ़ते हैं। शाम को अपने घर के पास उसे स्टेला मिल गई। स्टेला, मैंने क, क, कोयल को सुना। एक बार में एक एक शब्द बोला उसने। स्टेला ने अपने दोनों हाथ हवा में हिलाए। इसका मतलब हुआ कि वो ताली बजा रही थी। परवेज ने संकेत भाषा के कई शब्द उसे सिखा दिए थे, जो उसकी शीला मिस ने सुकर्ण स्कूल में सिखाए थे। ममा, मुझे लग, लगता उसकी खिचखिच ठीक हो रही है, उसने बताया। शीला मिस कहती हैं कि उसकी आवाज़ भी ठीक हो जाएगी। समय लग सकता है, मगर ठीक ज़रूर होगी। पकड़ो मुझे, परवेज़ ने भागते हुए आवाज़ दी। अब खेलने का समय जो था।
सभी के कान एक जैसे नहीं होते। परवेज़ जब सिर्फ़ पाँच महीने का था, तब उसके माता पिता ने देखा कि वो ज़ोर की आवाज़ें बिल्कुल भी नहीं सुन पाता था। वे उसे डॉक्टर के पास ले गए, जिन्होंने बताया कि परवेज़ ने सुनने की शक्ति खो दी है। डॉक्टर ने समझाया कि परवेज़ की मदद कैसे की जा सकती है ताकि वो हर वो चीज़ सीख सके जो आम बच्चा सुन सकता है। जब आप ठीक से सुन सकते हैं तो बोलना आसानी से सीख सकते हैं। ज़्यादातर बधिर लोग ठीक से नहीं बोल पाते क्योंकि वो दूसरों का बोलना नहीं सुन सकते हैं। जो लोग पूरी तरह से बधिर होते हैं, वो कुछ भी नहीं सुन सकते। परवेज़ आंशिक रूप से नहीं सुन सकता है, इसलिए उसे शीला मिस जैसी एक विशेष शिक्षक की ज़रूरत है, जो उसे संकेत की भाषा, होठों को पढ़ने और संवाद करने के अन्य तरीके सीखने में मदद कर सके। कुछ बच्चे चश्मा लगाते हैं ताकि वे अच्छी तरह से देख सकें। ठीक वैसे ही परवेज़ सुनने की मशीन लगाता है ताकि उसे सुनने में आसानी हो। उसे अपनी मशीन को लेकर थोड़ा सचेत रहने की ज़रूरत है। जो लोग परवेज़ से धीरे से बात करते हैं, वह उन्हें बेहतर समझ पाता है और ख़ास तौर से जब वे उसकी तरफ़ देखकर बात करते हैं। परवेज़ ठीक से सुन नहीं सकता है, पर वो देख, सूंघ, समझ और सीख सकता है। वह महसूस कर सकता है और पकड़म पकड़ाई भी खेल सकता है।